हेलो बच्चों, तो देखिए आज एक्सरसाइज वन पॉइंट टू करनी है हमने इलेवेंथ क्लास में। और देखो सारे क्वेश्चन बुक के हैं। क्यों हैं बुक से? क्योंकि जितना भी हमने अभी सीखा है वो सारे क्वेश्चन ऐसे हैं कि उनमें आपको या हाँ ना ऐसे आंसर देने हैं, हाँ या नहीं, या जो भी मैंने समझाया है वो पूरा का पूरा एक्सरसाइज पूरी वैसे ही है। तो अगर मैं इसके नोट्स बनाता तो किसी काम के नहीं, ठीक है। खाली जो पेपर जो आपका क्वेश्चन लिखा हुआ है हमारी प्रश्नावली में, उसी को उतारना है मुझे भी, तो इसलिए मैंने उतारा नहीं। और आप लोगों को बस मैं समझाता हूँ, सारे क्वेश्चन आपने खुद करने हैं, कुछ है नहीं देखना। खुद देखोगे तो लगेगा कि अरे क्या क्वेश्चन दिए हैं ये, ठीक है, लगेगा ही नहीं आपको इलेवेंथ क्लास में हो, टेंथ क्लास से भी इजी क्वेश्चन लगेंगे। लेकिन ऐसा नहीं है, हर क्वेश्चन ऐसा नहीं होता है। आने वाले चैप्टर जब आएंगे आगे को, जैसे जैसे आगे बढ़ोगे तो अच्छी अच्छी चीज़ें भी मिल देखने को मिलेंगी जो टेंथ क्लास तक का आपने नहीं पढ़ी थी, ठीक है। ऐसा नहीं है कि बस ये आपको ऐसे बच्चों वाले क्वेश्चन दिख रहे हैं तो हमेशा ऐसे बच्चों वाले ही दिखेंगे। अलग अलग तरह के क्वेश्चन, बहुत सारे टाइप के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। चलो तो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट जो है आपका, देखिए निम्नलिखित में से कौन से रिक्त समुच्चयों के उदाहरण हैं। आपको बताना है कौन सा रिक्त समुच्चय का उदाहरण है और कौन सा नहीं है, ठीक है। जिसमें होगा उसमें लिखोगे रिक्त समुच्चय है और जिसमें नहीं होगा उसमें लिखोगे रिक्त समुच्चय नहीं है। तो पहला देखो, दो से भाज्य विषम प्राकृत संख्याओं का समुच्चय। कह रहा है पहले तो दो से भाग जाना चाहिए उसमें, और जितनी भी प्राकृत संख्याएं यानी प्राकृतिक संख्याएं आप जानते हो एक दो तीन चार ये होती हैं, और उसमें विषम होना चाहिए। यानी आपको पता चल गया जैसे विषम का तो दो चार ये सब, दो चार नहीं, एक मिनट यहाँ पर क्या लिखा है, हाँ बिल्कुल। तो यहाँ पर क्या होगा, सबसे पहले तो हम लोग देखते हैं प्राकृतिक संख्याएं क्या होती हैं, लिख लेते हैं one two three four five six, ठीक है। और फिर आगे कह रहा है विषम संख्याएं, यानी इसमें से सम वाली हट जाएंगी, ये हट गई, ये रफ में होगा काम, ठीक है। तभी आपको यहाँ पर फिर आंसर लिखोगे। उसके बाद दो से भाज्य करा। अब बताओ क्या इन सब में दो से भाग जाता है क्या? नहीं जाता है। यानी ऐसी कोई संख्या है ही नहीं जो विस प्राकृत और विषम हो और दो से भाग भी जाता हो। तो इसका मतलब यह क्या है, रिक्त समुच्चय है। तो आप लिखोगे ये उतार कर आंसर में इसके नीचे उत्तर में लिखोगे कि रिक्त समुच्चय है, ठीक है। दूसरा वाला देखो, सम अभाज्य संख्याओं का समुच्चय। पहले तो अभाज्य संख्याएं कौन सी होती हैं? अभाज्य संख्याएं वो संख्याएं होती है जिनमें एक से और खुद से ही भाग जाता है, बाकी किसी संख्या से भाग नहीं जाता। मैंने कहा भी था एक से सौ तक का अभाज्य संख्याएं लिख लेना। दो तीन पाँच सात ग्यारह तेरह बताई थी ऐसे, ये सब अभाज्य संख्याएं हैं। तो इसमें सम संख्या कौन सी है? सिर्फ दो है, बाकी तो कोई नहीं है ना। तो यानी इसका उत्तर क्या हो जाएगा, सिर्फ दो, इस तरह से। तो आप इसके उत्तर में क्या लिखोगे, ऐसे करके दो लिखोगे और फिर इसके आगे लिख दोगे रिक्त समुच्चय नहीं है, क्योंकि इसमें एक अवयव है ना। रिक्त समुच्चय क्या होगा, जिसमें कोई भी अवयव ना हो, तो ये रिक्त समुच्चय नहीं है। यानी ये था दूसरा वाला नहीं है। तीसरा देखते हैं। तीसरा कह रहा है एक्स सच दैट एक्स है, एक्स के बारे में कह रहा है एक्स एक प्राकृत संख्या है। प्राकृत मतलब आप जानते हो प्राकृतिक संख्याएं एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ठीक है, चलते रहेंगे आगे को। तो आगे कह रहा है इसमें एक्स जो है वो छोटा है पाँच से। देखो एक्स की ओर को बंद वाला निशान है ना, तो एक्स पाँच से छोटा है। पाँच से छोटा मतलब चार तीन दो एक हो सकता है। और साथ ही साथ एक्स क्या है, सात से बड़ा भी है। तो एक्स की ओर को चिन्ह ना, सात से बड़ा मतलब आठ नौ। अब बताओ क्या दोनों चीज़ें सेम है क्या? क्या कोई संख्या पाँच से छोटी और सात से बड़ी हो सकती है? सात से बड़ी अलग होंगी, पाँच से छोटी अलग होंगी, दोनों में सेम तो हो नहीं सकती ना, क्योंकि सात ही सात लिखा है इसने। तो यानी ऐसी कोई संख्या नहीं है। तो इसके उत्तर में आप लिख दोगे यह क्या है, एक रिक्त समुच्चय है, यानी पहला था, दूसरा नहीं था, तीसरा है। चौथे वाले में y सच दैट वाई किन्हीं भी दो समांतर रेखाओं का उभयनिष्ठ बिंदु है। कह रहा है जो y है वो क्या है, किसी भी दो समांतर रेखाओं का उभयनिष्ठ बिंदु। उभयनिष्ठ बिंदु जहां पर दो रेखाएं मिलती हैं, जैसे ये मिली तो ये जो बिंदु है बीच में ये क्या है आपका उभयनिष्ठ बिंदु है, ये वाला, ठीक है। तो अब मुझे बताओ क्या दो समांतर रेखाएं चलेंगी ऐसे तो ये कभी मिलती हैं क्या? नहीं मिलती। तो इनका कोई उभयनिष्ठ बिंदु हो सकता है? नहीं हो सकता। तो यानी ऐसा कोई बिंदु नहीं है, यानी यह भी क्या है, रिक्त समुच्चय है। यानी पहला था, दूसरा नहीं था, तीसरा था और चौथा भी है। तो ये हो गया, समझना जरूरी है, बाकी लिखना तो कुछ नहीं है इसमें, समझ गए ना। चलो आगे बढ़ते हैं फिर सेकंड क्वेश्चन की ओर। सब ऐसे ही क्वेश्चन है, कुछ नहीं है, बस देखोगे तो लगेगा कि ये कुछ भी नहीं है, बस थोड़ा समझना है और कुछ खास नहीं। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित समुच्चय में से कौन परिमित है, कौन अपरिमित है। तो अब आपको बताना है कौन सा परिमित। परिमित मतलब जिसमें हम गिन सकें, निश्चित हो संख्या अवयवों की, और अपरिमित मतलब जिसमें हमें पता ही ना हो कितने सारे, बहुत सारे अन, क्या अनंत अवयव हों। तो हमने देखा पहला वर्ष के महीनों का समुच्चय क्या है, आप बताओ। वर्ष में बारह महीने होते हैं, आप गिन सकते हो, तो उनका समुच्चय परिमित होगा, तो पहला वाला परिमित होगा, ठीक है। दूसरा एक दो तीन चार पाँच छः चलता रह रहा है, देखो कहाँ तक है हमको पता ही नहीं है, तो इसमें तो अनंत अवयव हो सकते हैं, तो यह अपरिमित हो गया, ठीक है। तीसरा वाला एक से सौ तक है, देखो संख्याएं सौ तक कितनी संख्या है, सौ है ना, तो यानी परिमित है क्योंकि सौ संख्या है तो हम गिन ही सकते हैं। अगला है सौ से बड़े धन पूर्णांक, सौ से बड़े एक सौ एक से एक सौ दो कहाँ तक है हमें पता नहीं है, तो सौ के बाद अनंत तक जा सकते हैं, तो यह अपरिमित हो गया क्योंकि इसमें हमें पता ही नहीं है कितने सारे हैं। लास्ट निन्यानबे से छोटे अभाज्य पूर्णांकों का समुच्चय, तो अभाज्य पूर्णांक आप जानते हो वही जो मैंने कहा था आपसे, एक से सौ तक लिखो करके अभाज्य संख्याएं, यानी दो तीन पाँच सात ग्यारह, जिनमें से तो निन्यानबे से छोटे कितने होते हैं ये आपने लिखे होंगे तो गिनना, उनको आप गिन सकते हो, ठीक है, तो ये परिमित है।
तो यानी समझ में आ गया, पहला परिमित, दूसरा अपरिमित, तीसरा परिमित, चौथा अपरिमित, पांचवा परिमित। क्यों है ये भी ध्यान रखना। अब ये लिखने से तो कोई फर्क नहीं पड़ता, पेपर में ऐसा क्वेश्चन थोड़ी दिया जाएगा, इसमें अपने मन से कुछ सोचकर एक और नया क्वेश्चन डाला जाएगा। ये मत सोचना कि सीधे बुक से उठा के दे देंगे, ठीक है। अपने मन से क्वेश्चन दूंगा मैं जब भी पेपर होगा, और जब चेंज करना होगा तो अपने मन से बदला जाएगा। ऐसा नहीं कि जैसा क्वेश्चन लिखा है सेम वैसा ही दे दिया, आपने पांच रट दिए और पांचों के पांचों में से आंसर लिखा है। तो इसलिए समझना ज़रूरी है, समझोगे तो आसान रहेगा, रटोगे तो आपको पता ही है इलेवेंथ क्लास है, बड़ी क्लासेस शुरू हो रही हैं, तो ऐसे कोई बच्चों की तरह वहाँ क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं। और कोई ऐसा होता नहीं है कि हमने अगर एक बुक रटी है तो उसी से सब कुछ हो जाएगा, ठीक है। वैसे तो आपके पेपर में जो भी क्वेश्चन आएगा पूरी बुक से आएगा, उदाहरण और प्रश्नावली से आएगा, उसके बाहर का कोई क्वेश्चन नहीं आएगा हिंदी मीडियम वालों के लिए, ठीक है। एक भी क्वेश्चन बाहर का नहीं आएगा, सारे क्वेश्चन बुक से होंगे। हो सकता है एक या दो क्वेश्चन कुछ उस तरह की बनाकर बाहर से दे दे, लेकिन उससे ज़्यादा कोई क्वेश्चन बाहर से नहीं आने वाला। लेकिन हमें समझना ज़रूरी है, हम नहीं चाहते कि हम इतनी बड़ी बुक को रटें, हम चाहते हैं कि इस बुक में से हम बहुत कम चीज़ों को याद करें, जो फॉर्मूले होते हैं, सूत्र वूत्र, बाकी सब का सब हमें आता हो कि हम भूलें ना, ताकि हमें जब बाहर में जाएँ तो ग्यारह का काम आए हमारे बाहर, ठीक है। अगला क्वेश्चन ये भी सेम है, देखो कह रहा है कौन परिमित है कौन अपरिमित है। अब ये कोई बच्चों वाले क्वेश्चन है। अब देखो क्योंकि हम स्टार्ट ही कैसे कर रहे हैं कि टेंथ से इलेवंथ में आए हैं, तो कोई भी एग्जामिनर ऐसा नहीं चाहेगा या बुक बनाने वाले कि पहले ही आपको बड़े बड़े क्वेश्चन दिखा दे, पहले आपको छोटे दिखाएंगे, थोड़ा थोड़ा करके वो बढ़ेगा और आप लोगों की प्रैक्टिस होते होते आपको सब आने लग जाएगा, ठीक है। पहला कह रहा है एक्स अक्ष के समांतर रेखाओं का समुच्चय, क्या ये परिमित है? एक एक्स अक्ष ये है, वाई अक्ष ये है, एक्स अक्ष के समांतर आपने ये रेखाएं खींचनी शुरू करी, कितनी खींच सकते हो पता है क्या कुछ? जितनी चाहो उतनी। परिमित है अपरिमित है? अपरिमित, क्योंकि हमें पता ही नहीं है कितनी खींचनी है, हम गिन नहीं सकते, तो यह अपरिमित हो गया। दूसरा, अंग्रेजी वर्णमाला के अक्षर आपको पता है छब्बीस होते हैं, तो गिन सकते हो ना, तो यानी ये परिमित हो गया। तीसरा, उन समुच्चय, उन संख्याओं का समुच्चय जो पाँच के गुणज हों, पाँच के गुणज कौन कौन से होंगे? पाँच, दस, पंद्रह, डॉट डॉट चलता रहेगा, हमें पता नहीं है, अनंत तो चलता रहेगा, तो ये अपरिमित हो गया, यानी अपरिमित, ठीक है। अगला पाँच चौथा है पृथ्वी पर पाए जाने वाले जानवरों का समुच्चय। तो पृथ्वी पर कितने जानवर पाए जाते हैं आपको पता नहीं है, लेकिन अगर गिनना शुरू करोगे ना तो ये कुछ फिक्स ही होंगे, ऐसा नहीं होगी कि अनंत है, अनंत नहीं हो सकते, ठीक है। जानवर ध्यान रखना, अगर गिनना शुरू करोगे तो कुछ ना कुछ संख्या तो आएगी ना उनकी, और ढूंढना शुरू करोगे तो अगर मान लो कि आ, हम गिन सकते हैं उन सब जानवरों को, तो हम गिन पाते, तो ये परिमित होगा। इसमें कंफ्यूज मत होना, इंपॉर्टेंट है, स्टार लगा लेना इस वाले में। जानवरों को हम गिन सकते हैं, ठीक है, पूरे विश्व में आदमियों को भी गिन सकते हैं जैसे, तो जानवरों को नहीं गिन सकते क्या? हर किसी को गिन सकते हैं, लेकिन वो कुछ ना कुछ परिमित ही होंगे। ऐसा तो नहीं है कि भाई एक साइड से कहीं से जानवर आए जा रहे हैं आए जा रहे हैं, जितने भी हैं पृथ्वी में ही तो है ना, तो फिक्स हैं जानवर, कोई ज़्यादा नहीं है, मतलब ज़्यादा तो हैं लेकिन इतने नहीं है कि हम गिन ना सकें।
अगला, मूल बिंदु से खींचे, ओ से खींचे जाने वाले वृत्तों का समुच्चय। कितने वृत्त खींच सकते हो? ये रहा, मूल बिंदु बीच में होता है ना, इसको टच करना चाहिए। ये रहा एक वृत्त होकर जाने वाला, ठीक है, वृत्त गया, दूसरा वृत्त, तीसरा वृत्त और बड़ा खींच लो, कितने अनंत खींच सकते हो ना, एक बिंदु से तो अनंत हम निकाल सकते हैं वृत्त, ठीक है। तो यानी ये अपरिमित हो गया लास्ट वाला। देख लो, अब सब लिखा है, सब समझा दिया है, बाकी काम तुम्हें करना है, ठीक है। तो ये आंसर हो गया। अगले में चलते हैं, ए और बी बराबर है या नहीं है बताना है। पहले वाले में ए ये दिया है, बी ये दिया है। अब देखो खुद ही बताओ, ए ए बी सी डी है, यहाँ पर भी तो ए बी सी डी है, आगे पीछे लिखा है, तो ये बराबर होंगे पहले वाला। ए बराबर बी लिख दोगे पहले वाले के उत्तर में, ठीक है, ए बराबर बी। दूसरे में देखो चार आठ बारह सोलह, चार आठ चार सोलह अठारह, देखो यहाँ पर बारह नहीं है, बारह के बदले अठारह है, तो ये दोनों बराबर नहीं है, इसमें एक अवयव अलग है, तो ये A not equal to B, B not equal को काट दोगे तो नॉट इक्वल हो जाएगा। तीसरे में चलते हैं, दो चार छः आठ दस, ठीक है, और यहाँ पर कह रहा है एक्स एक समधन पूर्णांक है जो दस के बराबर और दस से छोटा है, तो समधन पूर्णांक दो चार छः आठ और दस, दस तक ही लिखना है आपने, दस से छोटा और दस तक, तो ये हो गया इसका मतलब। अब इधर भी यही है, इधर भी यही है, तो इसका मतलब ये दोनों भी क्या हो गए, बराबर हैं। तो तीसरा ए बराबर बी, ठीक है, ये था, ये नहीं था, ये है। लास्ट देखते हैं, एक्स कह रहा है संख्या दस का गुणज है, यानी आप इसको दस बीस डॉट डॉट कर देना, ठीक है। और इधर वाले को देखो दस पंद्रह, यहीं पर अलग हो गया, पंद्रह तो यहाँ है ही नहीं, तो यानी इस चौथे वाले में भी बराबर नहीं होगा, ठीक है, तीसरा बराबर है, चौथा नहीं होगा, A not equal to B. तो अब बाकी आप इसको अच्छे से काम करो इसका, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, पांचवा क्वेश्चन। पांचवा क्वेश्चन कारण बताओ कह रहा है कि कौन से युग्म समान है, बराबर है मतलब समान मतलब, तो ए में दो तीन दिया है और इसको हल करो, इसको हल करोगे एक्स स्क्वायर पाँच एक्स के गुणनखंड तीन एक्स और दो एक्स होंगे। मैं लिख रहा हूँ, आपको करना है, ठीक है, यहीं पर। फिर शुरू के दो में एक्स कॉमन लोगे तो एक्स प्लस यहाँ थ्री बचेगा, इसमें टू कॉमन लोगे तो एक्स प्लस यहाँ भी थ्री बचेगा, तो एक बॉक्स में तो एक्स प्लस थ्री आएगा और एक में एक्स प्लस टू आएगा, बराबर में जीरो चल ही रहा है। तो यहाँ से पहला एक्स बराबर क्या आ जाएगा, तीन उधर जाएगा तो माइनस तीन और यहाँ माइनस टू, ठीक है। पहले ये पूरा करोगे, हाँ, ऐसा नहीं कि सीधे लिख दिया, बी के नीचे कर लेना, और फिर यहाँ पर बी बराबर लिखोगे माइनस दो और माइनस तीन आया, क्या बराबर हैं? तो नहीं है। फिर लिखोगे A not equal to B.
समझ गए ना, आसान था, तो ऐसे करना है। पहला नहीं है। दूसरा ए में कह रहा है फॉलो के अक्षर हैं, तो क्या क्या होंगे ए बराबर में, एफ ओ एल डब्ल्यू, क्योंकि ओ और एल दो बार है, नहीं लिखेंगे। दूसरा बी में वुल्फ के, तो डब्ल्यू ओ एल एफ, देखो सारे सेम है, एफ यहाँ भी है यहाँ भी, ओ ओ सेम है, एल एल डब्ल्यू डब्ल्यू, आगे पीछे हैं उससे फ़र्क नहीं पड़ता। तो ये लिखने के बाद फिर लिखोगे ए बराबर बी, यानी सेम है। तो पहला नहीं था, दूसरा है। करके लिखना भी यहाँ, डायरेक्ट नहीं करना है, उदाहरण में कराया है वैसे। अगला अब बताओगे ना इतने में से कौन कौन से समान है, निम्नलिखित समुच्चयों में से समान समुच्चयों को लिखो। तो ये उतारोगे और देखोगे कौन कौन सा, दो चार आठ बार के बराबर कोई है, कोई दिख रहा है किसी में जिसमें दो चार आठ बार हो, नहीं है। दूसरा B one two three four जैसा कहीं दिख रहा है, ये देखो डी वाले में दिख रहा है, तो यानी और सेम ही है, बी बराबर डी है एक तो। दूसरा सी वाले में देखो चार आठ बार सोलह चौदह कहीं नहीं है। ई वाले में डी को तो देख लिया ना, ए के साथ में ही, बी के साथ में। ई वाले में माइनस एक और एक है, जी वाले में भी यही है, कॉमा करके ई और जी भी बराबर हैं, और ये किसी के बराबर नहीं है, ये भी नहीं है। तो दो आंसर हैं यहाँ, इसके नीचे बी बराबर डी कॉमा ई बराबर जी, बस यही हमारा उत्तर होगा। ठीक है, तो बस इतना सा करना है, बस यही थे छः क्वेश्चन। अब देख लो कोई सब आसान है तो इसलिए मैंने लिखा नहीं, क्योंकि मैं लिखता तो यही थ्योरी लिखता और किताब से देखकर जल्दी समझ में आएगा, कॉपी में उतनी जल्दी नहीं आएगा। ठीक है, क्योंकि बुक होगी नहीं आपके पास अभी, या बुक होगी भी तो इतना जितने जिस तरह के क्वेश्चन यहाँ दिए हैं ये बुक से ही समझ में आएंगे, क्योंकि सबके सब बुक से करने वाले हैं, उदाहरण में सब सीख चुके हैं, तो समझ में आ गया। मुझे नहीं लगता कि इसमें कोई टफ था। ठीक है, चलो फिर ये काम कंप्लीट कर लेना, और कंप्लीट करने के बाद मुझे पूरे हफ्ते का काम भेज देना। अब नेक्स्ट क्लास होगी मंडे को होगी, क्योंकि मंडे का ही डे है हमारा, तो इतना यहाँ तक का कंप्लीट करके मुझे भेज देना। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।